नमस्कार बच्चों, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आपका स्वागत है। आज हम लोग कक्षा 10 की क्लास टेंथ का क्वाड्रेटिक इक्वेशन द्विघात समीकरण पर प्रश्न बनाएंगे। पिछली कक्षा में भी हम लोगों ने बनाया था, उसी को आगे जारी रखते हुए आइए कुछ प्रश्न आज देखा जाए। प्रश्न है, find the number which exceeds its positive square root by twenty. ठीक है, पूछा जा रहा है कि वो नंबर बताइए जो एक्सीड कर रहा है पॉजिटिव स्क्वायर रूट। ठीक है, यानी सॉल्यूशन, आइए हल, लेट द नंबर, जो पूछा जाता है उसको पहले क्या किया जाता है, मान लिया जाता है। माना कि वो नंबर क्या है, एक्स है। ठीक है, then according to question, then according to question क्या हो जाएगा बच्चों, कह रहा है वो जो नंबर है यानी x बराबर है क्या है, इट्स पॉजिटिव स्क्वायर रूट, तो इसी का स्क्वायर रूट पॉजिटिव यानी रूट एक्स, रूट एक्स से कितना है अधिक, exceeds its positive square root by twenty. Exceed का मतलब बोले थे ना प्लस, तो root x plus twenty, root x plus twenty. प्रश्न समझे, कह रहा है वैसी संख्या बताएं जो स्क्वायर रूट से 20 अधिक है। ठीक है, वैसी संख्या बताएं जो अपने स्क्वायर रूट से 20 अधिक है। प्रश्न समझ में आ गया। तो माना कि संख्या x है, तब x equal to root x plus twenty. अब इसको बिना रूट वाले को एक साइड रखिए, उधर रूट एक्स, अब स्क्वायर रूट है तो इसको स्क्वायर रूट हटाने के लिए क्या करना होगा, दोनों साइड स्क्वायर करना होगा। तो both sides are squaring, we get कितना हो गया बच्चों, होल स्क्वायर, रूट एक्स का whole square, a minus b का होल स्क्वायर तो आप जानते हैं, x square minus forty x हो जाएगा प्लस फोर हंड्रेड, और ये कितना हो गया, एक्स हो गया।
रूट है तो स्क्वायर है तो एक्स हो गया, इसको इधर ले आइएगा तो कितना हो जाएगा, माइनस फोर्टी वन एक्स है ना, plus four hundred equal to zero. ठीक है, अब इसका फैक्टर क्या हो सकता है, ट्वेंटी फाइव और सोलह कितना होगा, छः पाँच ग्यारह तीन इकतालीस, एकदम सही है। और पच्चीस गुना सोलह, सोलह पच्चीस अस्सी, आठ बत्तीस और आठ चालीस, एकदम आ गया। यानी एक्स स्क्वायर माइनस कितना हो जाएगा, twenty five x minus sixteen x plus four hundred equal to zero. X common ले लिया जाए बच्चों तो एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव या माइनस सिक्सटीन कॉमन ले लिया जाए तो एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव, सोलह पचासी जीरो आठ, सोलह दूनी बत्तीस और आठ चालीस, एक्स माइनस पच्चीस कॉमन है बच्चों तो ले लिया, तो बचा क्या, एक्स माइनस सोलह equal to zero. Either either x minus, ये प्रश्न है इसको कर लिया जाए, either x minus twenty five equal to zero और x minus sixteen equal to zero, तो x equal to पच्चीस और x equal to सोलह, यही ना आया, x equal to पच्चीस और x equal to सोलह। अब हम लोग को बच्चों ये देखना है, ये देखना है कि दोनों आंसर होगा या एक होगा। आइए इसको देखिए, सोलह को रखिए यहाँ, सोलह बराबर ये क्या हो गया, स्क्वायर रूट सोलह तो चार, चार प्लस बी बीस चौबीस, सोलह बराबर चौबीस कभी होगा नहीं होगा, इसलिए ये जो वैल्यू हुआ बच्चों ये क्या हो गया, रिजेक्टेड, अमान्य हो गया। अब इसको देखिए ये सेटिस्फाइड कर रहा है कि नहीं, संतुष्ट कर रहा है कि नहीं। पच्चीस रखिए, पच्चीस बराबर स्क्वायर रूट पच्चीस तो पाँच, पाँच प्लस बीस पच्चीस, पच्चीस बराबर पच्चीस सही है, यानी ये सही हुआ, हेंस एक्स इक्वल टू पच्चीस, यानी required number, अभीष्ट संख्या जो हुआ हम लोग का क्या हुआ, 25। यही हुआ हम लोग का फाइनल आंसर। तो इसको नोट कर लीजिए। आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइंड द कंडीशन. कंडीशन आपको निकालना है कब, जब दो क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया हुआ है। क्या क्या दिया हुआ है बच्चों, x square plus a x plus b equal to zero and x square plus b x plus a equal to zero. और कब निकालना है, जब दोनों क्वाड्रेटिक इक्वेशन का एक रूट क्या हो, कॉमन हो। ठीक है, तो पहले तो जो दिया हुआ उसको लिख लिया जाए बच्चों, x square plus a x plus b equal to zero, और दूसरा है x square plus b x plus a equal to zero. Let alpha be a common root, alpha be a common root मान लिया, कॉमन रूट दिए हुए हैं ना क्वेश्चन में, तो वो कॉमन रूट को मान लिया अल्फा है। देन तो क्या होता है, जब रूट जो होता है उसको इक्वेशन को क्या करता है, सेटिस्फाइड करता है, यानी x के जगह अब हम लोग क्या लिखेंगे, अल्फा। तो x square plus a alpha, x के जगह अल्फा ना लिखाएगा अब, alpha square plus alpha a plus b equal to zero, या ए अल्फा लिखिए, ए अल्फा, और यहाँ alpha square plus b alpha plus a equal to zero. ये हो गया थर्ड और ये हो गया फोर्थ। अब देखिए ये जो है आप लोग पढ़े होंगे बाई क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। यदि फॉर्मूला है a one x b one y plus c one बराबर zero, a two x b two y plus c two equal to zero, if then by cross multiplication method, ये तो पढ़े होंगे सॉल्व करने का, इक्वेशन को सॉल्व करने का जो तरीका है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से क्या होता है। देखिए एक्स अपॉन ये लिए तो खत्म हो जाता है, तो क्या बचता है b one c two, b one into c two minus b one c two minus c one b two, y क्या हो जाता है c one a two minus A one C two minus ये खत्म, तो C one A two minus A one C two, और ये वन क्या हो जाता है, कांस्टेंट है तो वन हो गया। ये क्या हो गया, A one B two minus B one A two. ये हम लोग का होता है, इसको ब्रैकेट में कर लिया जाए ना, बॉक्स में समझने के लिए किए हैं, ठीक है। उसी का यहाँ पर बच्चों यूज किया जाएगा। तो आइए, तो अल्फा स्क्वायर वहां से देखिए क्या हो जाएगा, अल्फा स्क्वायर बटे क्या हो जाएगा, देखिए ये खत्म, तो बचा क्या हम लोग का, दिस, है ना। तो A square minus B square alpha upon क्या हो जाएगा बच्चों, देखिए ये फिनिश, तो B B into one B और वन इंटू ए ए, ये क्या हो जाएगा one by one into B minus one into A, है ना। तो ये इक्वेशन हम लोग का आ गया कितना, इसको इक्वेशन फाइव ले लिया जाए, इसको इक्वेशन सिक्स और इसको इक्वेशन सेवन, तीन इक्वेशन हो गया बच्चों, ठीक है। अब from equation five to eight, from equation, या ऐसे भी कर सकते हैं यहाँ पर ए माइनस, चलिए देख ही लीजिए, from equation fifth and eight seventh we get क्या हो जाएगा बच्चों, alpha square equal to A square minus B square upon B minus A, तो ये कितना हो जाएगा, A minus B into A plus B upon B minus A. Alpha square equal to क्या हो जाएगा, माइनस कॉमन ले लिया जाए तो यहाँ बच्चों B minus A upon A plus B upon B minus A, B minus A से बी माइनस ए कैंसिल हो गया बच्चों, तो बचा क्या, माइनस A plus B, ये अल्फा स्क्वायर आया है ना, ये जो हम लोग का वैल्यू आया बच्चों अल्फा स्क्वायर आया। अब अल्फा बराबर क्या हो जाएगा देखिए, अल्फा बटे b minus a equal to one बटे बी माइनस ए, तो यहाँ से अल्फा बराबर कितना आ गया, वन आ गया बच्चों, कट ना गया ये, ये तो कैंसिल ना हो गया, तो अल्फा बराबर वन आ गया। अब अल्फा का वैल्यू इसमें रख दिया जाए, putting the value of putting the value of alpha in, इसका नाम कुछ दे दिया जाए इक्वेशन एट, इसका नाम कुछ दे दिया जाए equation eight, in equation eight we get कितना हो जाएगा, अल्फा स्क्वायर है तो अल्फा बराबर वन, तो alpha square one square minus बराबर माइनस ए प्लस बी, तो वन हो गया, one equal to minus a plus b, इसको इस साइड लाएंगे तो क्या हो जाएगा, a plus b plus one equal to zero, which is required condition. यही अभीष्ट कंडीशन हम लोगों को प्राप्त हुआ। क्या प्राप्त हुआ बच्चों, a plus b plus one equal to zero. जब दो क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो और उनका कॉमन रूट हो तब क्या अभीष्ट कंडीशन होगा, तो वही किया गया। अल्फा मान लिया कॉमन रूट, उसको सेटिस्फाइड किया, उसका सॉल्व किया गया, उसके बाद a plus b plus one equal to zero. तो इसको नोट कर लीजिए। हेलो, ठीक है। आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, for what values of m will be the equation m plus one x square plus two m plus three x plus two m plus three equal to zero have equal roots. ये दे दिया है कि ये जो द्विघात समीकरण है इनका रूट्स इक्वल है, तब m का मान क्या होगा। तो आइए सॉल्यूशन देखिए, हल हल देखिए क्या होता है।
Given equation, since given equation m plus one x square plus two into m plus three into x plus two m plus three equal to zero have equal roots. Equal roots दे दिया बच्चों, तो इक्वल रूट्स दे दिया है, देयरफॉर डिस्क्रिमिनेंट क्या हो जाएगा, इक्वल टू जीरो। डिस्क्रिमिनेंट क्या हो जाएगा, इक्वल टू जीरो, यही ना होता था। और डी बराबर क्या होता है, डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है, विवेचक या विविक्तकर क्या होता है, b square minus four a c equal to zero. Here a equal to, यहाँ ए बराबर कितना है देखिए, m plus one, b equal to कितना बच्चों देखिए two m plus three and c equal to कितना है बच्चों, टू एम प्लस थ्री, है ना, ये हम लोगों का दिया हुआ है। आइए अब बी स्क्वायर देयरफॉर क्या हो जाएगा, two m plus three whole square minus four a के जगह एम प्लस वन और सी के जगह है two m plus three equal to zero. ये तो टू टू जब फोर हो गया बच्चों, तो फोर ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो एम प्लस थ्री का whole square m square six m plus nine, इस सबको उधर ले जाइएगा तो फोर, इसको मल्टीप्लाई कीजिए, माइनस था तो प्लस हो गया, <clears throat> टू एम स्क्वायर बच्चों plus <clears throat> three m, two m square plus three m plus two m plus three equal to zero. क्या हो जाएगा, फोर से फोर तो कट गया बच्चों, यहाँ क्या आ गया, m square plus six m plus nine equal to two m square, है ना, plus five m plus plus three. अब सबको एक साइड ले जाइए तो कितना हो जाएगा, m square minus five m minus m minus m और ये प्लस नाइन माइनस उधर हो गया तो minus six equal to zero. अब इसका फैक्टर गुणनखंड क्या हो जाएगा, m square minus three m plus two m minus six equal to zero.
equal to zero. M common ले लिया जाए बच्चों तो m minus three plus two common लीजिए तो m minus three plus two common लिया जाए तो m minus three equal to zero. अब आइए यहां से m minus three common ले लिया जाए तो यहां क्या बच गया बच्चों, m plus two equal to zero, either m minus three equal to zero और m plus two equal to zero. तो m बराबर क्या हो गया बच्चों, थ्री और m बराबर माइनस टू। M बराबर थ्री और m बराबर माइनस टू, यही m का वैल्यू हम लोगों से पूछा जा रहा था, तो यही हुआ फाइनल आंसर। ठीक है, इसको नोट कर लिया जाए, m equal to three और m equal to minus two. आइए बच्चों अगला प्रश्न है, so that the equation x minus a, x minus a into x minus b equal to h square equal to h square has real roots, है ना। तो आइए देखिए, दिया हुआ है x minus a x minus b equal to h square, इसको मल्टीप्लाई कीजिए, x square minus a x minus b x plus a b equal to h square. X square minus common ले लिया बच्चों, a plus b into x plus a b minus h square, इधर ले आया तो इक्वल टू जीरो। एक्स में क्वाड्रेटिक है तो ये हमारा जो हो गया आपका कांस्टेंट हो गया a b minus h square. ठीक है, अब यहाँ कह रहा है दिखाना है कि रियल रूट्स है, तो इसका क्या कीजिएगा, डिस्क्रिमिनेंट निकालिए। Now D equal to B square minus four A C here बोलिए ए के जगह यहाँ पर क्या है, ए प्लस बी है ना, और here ए के जगह आपका ए प्लस बी, बी के जगह और ए के जगह वन और सी के जगह दिस है ना, तो उसको कंफ्यूजन हो जाएगा, ए बी यहाँ भी है तो, तो यहाँ से हो जाएगा, हियर हटा दिया जाए तो डी इक्वल टू क्या हो जाएगा बोलिए, minus A plus B whole square है ना, माइनस, यहाँ यदि कंफ्यूजन है तो इसको कैपिटल में लिख लीजिए, B square minus four A C, यहाँ लिख दीजिए here b equal to, ये बी है कैपिटल बी लिख दिए कंफ्यूजन ना हो, बी इक्वल टू क्या है minus A plus B, A equal to one और C equal to A B minus H square है ना, यही है हम लोग का। तो रखिए, तो बी स्क्वायर हो गया माइनस फोर ए के जगह वन और सी के जगह A B minus H square, ठीक है। कितना हो गया बच्चों, ये तो स्क्वायर हो गया, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस का स्क्वायर प्लस आई क्या हो गया minus four A B minus H square है ना। अब आइए A square plus two A B plus B square minus four A B plus four H square, bracket तोड़ दिया बच्चों, यहाँ पर ब्रैकेट को तोड़ा गया। अब यहाँ से यहाँ देखिए क्या हो गया, A square plus B square minus two A B plus four H square. अब यहाँ से ए माइनस बी का whole square plus four H square, A square plus B square minus two A B क्या हो गया, ए माइनस बी का whole square plus four H square, ठीक है। अब यहाँ बच्चों ध्यान दीजिए, यहाँ देखिए ए और बी सब्ट्रैक्ट हो रहा है, तो सब्ट्रैक्ट हो रहा है या तो माइनस आएगा वैल्यू या प्लस आएगा, न्यूमेरिकल वैल्यू विथ साइन क्या आएगा, या तो माइनस आएगा या प्लस आएगा। तो माइनस का स्क्वायर भी प्लस और प्लस का स्क्वायर भी प्लस, क्लियर। फिर प्लस का साइन है, ठीक है, फोर यहाँ पर क्या है प्लस है, तो यह भी पॉजिटिव हो गया, और एच स्क्वायर, एच निगेटिव भी आएगा तो निगेटिव का स्क्वायर पॉजिटिव, और पॉजिटिव है तो पॉजिटिव का स्क्वायर पॉजिटिव, तो पॉजिटिव प्लस पॉजिटिव पॉजिटिव, यानी यहां पर ये क्या हो गया ये जो है ग्रेटर देन जीरो हो गया, ठीक है, यानी d ग्रेटर देन जीरो आ गया, या इक्वल जीरो, या तो इक्वल हो जाएगा या ग्रेटर देन होगा, कभी भी लेस देन जीरो तो नहीं होगा बच्चों, ठीक है। तो वही कह रहा है, क्या हो जाएगा यहां से दस, hence given equation, given equation has real roots, given equation has real roots, hence the result, hence के जगह यहाँ अच्छा रहेगा दस लिख दीजिए, दस given result, given equation has real roots, hence the result आ गया, अतः यह सिद्ध हो गया, ठीक है। तो यही करना था, ये दोनों प्रश्न हम लोगों ने बना लिया, इसको बच्चों नोट कर लीजिए। आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, for what value of m will be equation x square minus two into one plus three m into x plus seven three plus two m equal to zero have equal roots. कहने का अभिप्राय ये है, द्विघात समीकरण जो है ये दिया हुआ है, सॉल्यूशन, आइए देखिए हल पहले का, since x square minus two one plus three m into x plus seven three plus two m equal to zero, x square minus two into one plus three m into x seven three plus two m equal to zero, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। इनका रूट जो है बच्चों दे दिया है, क्या दे दिया है, इक्वल, रूट इक्वल दे दिया है, ठीक है। तो कहता है m का वैल्यू निकालिए, तो इक्वल रूट कब होता है बच्चों, जब ये जो है दिया हुआ है have equal roots, therefore equal roots हो गया, इसका मतलब डिस्क्रिमिनेंट क्या हो गया, जीरो हो गया। इक्वल रूट का मतलब क्या हुआ, डिस्क्रिमिनेंट जीरो, है ना। तो जीरो, हियर ए बराबर वन, बी बराबर बच्चों minus two into one plus three m और सी बराबर seven into three plus two m, यही ना, ठीक है। तो वैल्यू रख दिया जाए यहां से, d बराबर क्या होता है b square minus four a c equal to zero. B बराबर कितना दिया हुआ देखिए, minus two one plus three m, तो minus two one plus three m whole square. आइए माइनस फोर ए सी को इधर ले आया जाए तो फोर ए के जगह वन और सी के जगह कितना है देखिए जरा, सेवन है ना, seven three plus two m, clear. Minus का स्क्वायर प्लस टू का square four, one plus three m का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा one plus nine m square plus six m equal to four into seven three plus two m. अब देखिए तो दोनों साइड फोर मल्टीप्लाई में है तो ये कैंसिल हो गया बच्चों, फोर से फोर क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अब यहाँ कितना बचा, nine m square plus six m plus one equal to twenty one plus fourteen m. सबको एक साइड लाया जाए, लाइए, nine m square minus eight m हो जाएगा ये, और ये minus twenty, nine m square है ना, ठीक है। अब कितना हो जाएगा देखिए इसका फैक्टर m इक्वल टू क्या हो जाएगा देखिए, nine m square minus eighteen m plus ten m कितना हो जाएगा, एटीन में से टेन गया एट एम, इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो minus one eighty m square, ठीक है, हम लोग सही जा रहे हैं, equal to zero. Nine m common ले लिया जाए बच्चों तो यहाँ एम माइनस टू हो गया, यहाँ टेन कॉमन ले लिया जाए तो एम माइनस टू हो गया। अब देखिए तो एम माइनस टू कॉमन है तो यहाँ क्या बच गया, nine m plus ten equal to zero. इधर m minus two equal to zero और nine m plus ten equal to zero, यानी एम बराबर टू और एम बराबर minus one by nine, ten by nine. M का वैल्यू बच्चों क्या क्या आया, टू, एम बराबर टू और एम बराबर माइनस टेन बाई नाइन। यही हम लोगों का फाइनल आंसर आया। इसको बच्चों नोट कर लिया जाए, यही हुआ आंसर, ठीक है।
आइए बच्चों अगला क्वेश्चन है, यदि अल्फा बराबर बीटा नहीं, alpha not equal to B but लेकिन alpha square equal to five alpha minus three and beta square equal to five beta minus three, find the equation whose roots are alpha by beta and beta by alpha. ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आइए सॉल्यूशन। रिक्वायर्ड इक्वेशन क्या होता है बच्चों, एक्स रिक्वायर्ड इक्वेशन इज क्या हो जाएगा, X square minus one by alpha, root क्या दिया हुआ है, alpha by beta, alpha by beta plus beta by alpha, sum of roots into x plus product of root होता है into beta by alpha equal to zero. यानी दैट इज क्या हो गया ये x square minus alpha square plus beta square upon alpha into beta into x plus, ये तो कट के आ गया वन, बीटा से बीटा कटा, अल्फा से अल्फा, यही आया। इसको मान लिया जाए इक्वेशन फर्स्ट। अब इसमें बच्चों alpha square plus beta square का वैल्यू पहले निकाल लीजिए नाउ, और उसके बाद इसमें क्या करेंगे, पुट कर दिया जाएगा, रख दिया जाएगा। Alpha square plus beta square कितना होगा बोलिए तो, अल्फा स्क्वायर यहाँ दिया हुआ है, देखिए कितना दिया हुआ है, फाइव अल्फा माइनस थ्री, अब बीटा स्क्वायर दिया हुआ है फाइव बीटा माइनस थ्री, तो कितना हो गया alpha square plus beta square equal to five alpha plus beta minus six, है ना। और अल्फा इंटू बीटा निकालना है तो कितना हो जाएगा देखिए, alpha into beta, alpha into beta बोलिए कितना आ जाएगा, अल्फा स्क्वायर इतना है तो square root five alpha minus three और बीटा कितना है, बीटा स्क्वायर है तो बीटा कितना हो जाएगा, square root five b minus beta minus three, beta square equal to five beta minus three, है ना। ठीक है, ये आ गया। अब इसका वैल्यू जो है इसमें रख दीजिए, putting the value of Putting the value of alpha square plus beta square upon alpha beta in equation first we get, समीकरण एक में alpha square plus beta square upon alpha beta का वैल्यू पुट करना है, कीजिए। एक्स स्क्वायर माइनस इसका value alpha square plus beta square कितना आया था देखिए, five alpha plus five beta है ना, minus six upon square root alpha beta five alpha minus three five beta minus three है ना, into x plus one equal to zero, यही ना आया था। चलिए ये ब्रैकेट कर लिया जाए। एलसीएम जब लीजिएगा तो क्या हो जाएगा, इधर आ गया square root five alpha minus three into five beta minus three x x square, और यहाँ हो गया minus five alpha plus five beta minus six into x plus ये वाला plus square root five alpha minus three into five beta minus three, ठीक है, अपॉन ये जो एलसीएम हम लोग लिए थे, क्या था हम लोग का LCM, five alpha minus three five beta minus three, यही ना था, इक्वल टू जीरो। चलिए अब यहाँ से ये इधर डिनोमिनेटर में है, हर में है, दूसरे तरफ जाएगा तो अंश में, और जीरो से गुना होगा तो जीरो हो जाएगा, तो यहाँ क्या बच गया, square root five alpha minus three five beta minus three, है ना, लिख दिया बच्चों। यहाँ क्या हुआ, x square plus x square minus है five alpha plus five beta minus six, ठीक है, into x plus square root five alpha minus three into five beta minus three equal to zero. Clear. अब यहाँ आइए देखिए, फाइव अल्फा माइनस थ्री के जगह अल्फा स्क्वायर है बच्चों, तो रख दिया जाए स्क्वायर रूट अल्फा स्क्वायर, और फाइव बीटा माइनस थ्री के जगह बीटा स्क्वायर रख दिया गया into x square minus five alpha plus five beta minus six into x plus five alpha minus three के जगह alpha square into five beta minus three के जगह beta square equal to zero हो गया। क्लियर। अब देखिए alpha square beta square into में है, स्क्वायर रूट में है, तो बाहर आ गया alpha beta into x square minus five alpha plus five beta minus six into x plus alpha into beta equal to zero, which is the which is the required quadratic quadratic equation. यही हुआ हम लोगों का फाइनल आंसर, जो कि ये अभीष्ट द्विघात समीकरण हो गया। तो इसको बच्चों नोट कर लीजिए। उम्मीद है बच्चों ये जो हम लोगों ने आज द्विघात समीकरण का क्वेश्चन बनाया सभी बच्चों को समझ में आया होगा। इसको घर पर भी प्रैक्टिस कीजिएगा। तो आज इसको इतना ही रखा जाए, फिर अगली कक्षा में हम लोग मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, स्वस्थ रहिए।